नमस्कार, आप सभी का स्वागत है मैथ्स एजुकेशन पर। आज सभी को पता है 20 जनवरी है और आज से नया बैच प्रारंभ हुआ है। सिर्फ N T P C C B T two और R R B group D के लिए स्पेशल क्लास। यह पार्ट वन वीडियो है जिसमें तीन क्वेश्चन कराया जाएगा आज, और इसी तरह का प्रश्न एग्जाम में देखने को मिलेगा। क्लास कंटिन्यू करना चाहते हो तो वीडियो को सब्सक्राइब जरूर करें। क्लास कंटिन्यू करते रहें और प्रैक्टिस भी आपको करना पड़ेगा। आपको प्रैक्टिस सेट भी दिया जाएगा, डिस्क्रिप्शन के लिंक में आपको जल्द मिल जाएगा। जो लोग क्लास कंटिन्यू करना चाहते हैं वही वीडियो को सब्सक्राइब एंड लाइक करें। क्लास स्टार्ट करते हैं। नेक्स्ट वीडियो होगा आपका क्षेत्रमिति से घन, घनाभ, शंकु, आयतन से प्रश्न कराया जाएगा, जो एग्जाम में बार बार रिपीट क्वेश्चन ही कराया जाएगा। आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको तीन फार्मूला बताऊंगा जो इसी प्रकार के तीनों क्वेश्चन बनने वाले हैं। जो आपके पहला क्वेश्चन बनेगा, ए बी एक वृत्त दिया गया है, सी डी यहाँ पर और पी, तो इसका फार्मूला क्या हो जाएगा, ए से पी, ए पी गुणित बी पी बराबर सी डी गुणित सॉरी सी पी गुणित पी डी। ठीक है, ये पहला सवाल बनेगा। दूसरा सवाल कैसे बनेगा, ये एक वृत्त है, वृत्त के चक्रीय वृत्त है, यहाँ पर ए से पी की दूरी और सी से पी की दूरी, ये एक चक्रीय वृत्त है। ए बी सी डी और यहाँ पर इसका फार्मूला हो जाएगा ए पी गुना बी पी बराबर पी सी गुना पी डी। तीसरा चक्रीय वाला बनेगा ए बी टी, यानी कि इसका फार्मूला हो जाएगा ए टी पी पी, यानी कि पी टी का स्क्वायर बराबर ए पी गुना बी पी। चलिए क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं और पहला सवाल आपके सामने। In above circle given A E four centimetre, B E fifteen centimetre and C E two point five centimetre, what with the value of D E. इसका मतलब यह है कि उपयुक्त वृत्त में ए ई चार सेंटीमीटर दिया गया है, बी ई पंद्रह सेंटीमीटर दिया गया है, सी ई ढाई सेंटीमीटर दिया गया है और डी ई आपको मान ज्ञात करना है। हम आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषा में समझाएंगे। अगर आपको कोई भाषा में दिक्कत है तो कमेंट ज़रूर कर सकते हैं। We have question solve. हम आप क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। यहाँ पर आपको फार्मूला बताया गया था और आपको बता दिया जाता है ए ई गुना बी ई बराबर सी ई गुना डी ई। आपको क्या ज्ञात करना है, डी ई ज्ञात करना है। तो चलिए मान रख लेते हैं। यहाँ पर ए ई का मान कितना है, यहाँ पर चार है, बी का मान पंद्रह है बराबर सी का मान कितना है टू पॉइंट फाइव और डी ई हमको ज्ञात करना है। तो यहाँ से अब सॉल्व कर लेते हैं। पंद्रह चौक साठ ये वाला हो जाएगा और ढाई ढाई वाला दिया है ना, दो टू पॉइंट फाइव वाला, उसको चेंज कर लेते हैं तो पच्चीस बटा दस हो जाएगा। तो यहाँ सब चेंज कर लेते हैं, इसको दस को ऊपर ले जाएंगे तो साठ गुना दस बटे पच्चीस हो जाएगा। अब दस से दस को काटेंगे और पच्चीस को काटेंगे तो पाँच दूनी दस और पाँच एम पच्चीस। अब पाँच आया है, अब पाँच को साठ से काटेंगे कितना बार में जाएगा, बारह बार जाएगा, बारह पंचे साठ। अब बारह को दो से गुणा करेंगे तो कितना आ जाएगा, बारह दूनी चौबीस, यानी कि twenty four centimetre. Answer is now. अगला प्रश्न आपके सामने है, ए बी सी डी एक चक्रीय चतुर्भुज है। ए बी और डी सी जब बढ़ाई जाती है तो पी पर मिलती है। यदि पी ए आठ सेंटीमीटर है, पी बी छः सेंटीमीटर है, पी सी चार सेंटीमीटर है, तो पी डी की लंबाई हमें ज्ञात करना है। तो आपके सामने यहाँ पर एक चक्रीय चतुर्भुज है। तो सबसे पहले ए बी सी डी एक चक्रीय चतुर्भुज है और ए बी, ए बी से ए बी और डी सी जब बढ़ाई जाती है तो पी पर मिलती है। यहाँ पर ए से पी पर मिलाई है तो डी से पी पर मिलाई। यदि पी ए हमारा आठ सेंटीमीटर, पी से हमारा आठ सेंटीमीटर है और पी बी छः सेंटीमीटर, पी कितना है? छः सेंटीमीटर, तो पी चार सेंटीमीटर दिया गया है। पी डी की लंबाई ज्ञात करना है। और सबसे आसान तरीका है, आपको फार्मूला लिखाया था पहले, उसको यहाँ पर मान रख लेना है और फार्मूला से सॉल्व करना है। सी अगेन सॉल्व, आगे वीडियो देखिए। पी ए गुना पी बी बराबर पी डी गुना पी सी। अब चलिए मान रख लेते हैं यहाँ पर। तो पी ए का मान कितना है हमारा, आठ है, इंटू सिक्स यहाँ पर कितना है, पी बी का मान है और पी डी का मान हमें ज्ञात करना है और पी सी का मान चार दिया गया है। अब इन सभी को सॉल्व कर रहे हैं तो यहाँ पर चार से आठ को काटेंगे कितना बार में जाएगा, दो बार में जाएगा ना, चार एकम चार और चार दूनी आठ, और छः को दो से गुणा करेंगे कितना आ जाएगा, बारह। तो इसका आंसर कितना आ जाएगा, बारह सेंटीमीटर। अब पी और डी की लंबाई कितनी है, हमें क्या ज्ञात करना था, पी और डी की लंबाई ज्ञात करना था। तो पी डी की लंबाई कितनी है, बारह सेंटीमीटर है। अगला प्रश्न देखेंगे और बहुत ही अच्छा शानदार क्वेश्चन है, देखते रहिए। अगर वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कीजिए और कंटिन्यू क्लास में रहे। जो लोग आरआरबी ग्रुप डी की तैयारी कर रहे हैं या एनटीपीसी CBT-2 की तैयारी कर रहे हैं वो क्लास कंटिन्यू करते रहें। नेक्स्ट क्लास है आपका घन, घनाभ, आयतन, ये सब आपको देखने को मिलेगा नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, नीचे दिए गए वृत्त में जीवा ए बी को स्पर्श रेखा डी के साथ बिंदु डी पर मिलाने के लिए बढ़ाया गया है। यदि ए बी कितना सेंटीमीटर है, छः सेंटीमीटर है, बी डी टू सेंटीमीटर है, डी की लंबाई ज्ञात करना है। और सबसे आसान तरीका है, यह आरआरबी 2018, 16 और 17 में आया हुआ क्वेश्चन है। आपको वृत्त में समझाया जाएगा। यहाँ पर एक वृत्त बना है, ठीक है। ए बी कितना है हमारे पास, छः सेंटीमीटर है, बी डी कितना है, टू सेंटीमीटर है। बी से डी की जो लंबाई है टू सेंटीमीटर है और डी की लंबाई ज्ञात करना है, क्वेश्चन मार्क, ठीक है। किसकी लंबाई ज्ञात करना है, डी ई की लंबाई ज्ञात करना है।
वीडियो कंटिन्यू करते रहें। डी की लंबाई क्या करना है, ज्ञात करना है। आपको फार्मूला बताया था ना मैं, क्या फार्मूला है आपको याद याद कीजिए जल्दी। डी का स्क्वायर बराबर होता है ए डी गुना बी डी। चलिए मान रख लेते हैं, तो डी ई का स्क्वायर बराबर कितना हो जाएगा, ए डी का मान कितना है आठ और बी डी का मान कितना है दो, आठ दूनी सोलह, तो डी ई का स्क्वायर बराबर हो जाएगा सोलह। अब दोनों तरफ वर्ग कर देंगे, किसको वर्ग करेंगे, क्यों करेंगे, ये अंडर इसको हटाने के लिए, वर्ग को हटाने के लिए, डी का जो वर्ग है ना उसको हटाने के लिए करेंगे। तो डी का जब वर्ग हटा देंगे, वर्ग करेंगे कितना आ जाएगा, डी डी ई बराबर अंडर रूट सोलह हो जाएगा। अब अब अंडर रूट सोलह, अब सोलह किसका मान है, चार है, तो डी बराबर चार, तो इसका आंसर कितना आ जाएगा, चार सेंटीमीटर आ जाएगा। अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा है तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। आज के लिए बस इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।